Poco C sixty five versus Moto G fourteen. तो जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल। तो आज की इस वीडियो पर देखेंगे इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन आपको ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी देखने के लिए मिलता है आठ से दस हज़ार के बीच में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप एक लाइक भी कर दीजिए। तो पहले दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो पर पोको सी सिक्सटी फाइव आपको टोटली प्लास्टिक बैक डिजाइन के साथ देखने के लिए मिलता है और Moto G14 की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको पी एम एम ए बैक साथ ही में लेदर बैक फिनिश देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर बजट के अंदर आपको ज़्यादा प्रीमियम टच देने वाला है Moto G14, साथ ही में इसके अंदर I P fifty to का रेटिंग भी देखने के लिए मिलता है, मतलब थोड़ी बहुत पानी की छींटे और डस्ट से प्रोटेक्ट रहने वाला है। और अगर वेट एंड थिकनेस की बात करते हैं तो यहाँ पर इस मामले में Moto G14 आपको ज़्यादा लाइट वेट और ज़्यादा स्लिम देखने के लिए मिल जाता है, आप देख सकते हो। और दोनों स्मार्टफोन के अंदर side mounted fingerprint sensor, type C port भी देखने के लिए मिलते हैं, साथ ही में हेडफोन जैक लगाने का भी ऑप्शन है। स्पीकर की बात करते हैं तो पर पोको के अंदर सिंगल स्पीकर है, लेकिन मोटो के अंदर डुअल स्पीकर देखने के लिए मिलते हैं, वो भी डॉल्बी एटमॉस के सर्टिफिकेशन के साथ। तो अगर आपको बेटर क्वालिटी का ऑडियो चाहिए तो पर इस मामले में Moto G14 बेटर होने वाला है। डिस्प्ले की बात करते हैं, पोको के अंदर 6.74 इंच का H D plus L C D display देखने के लिए मिलते हैं 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ, 450 निट्स का ब्राइटनेस, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन, साथ ही में यहाँ पर आपको नॉच डिस्प्ले देखने के लिए मिलते हैं। Moto G14 के अंदर 6.5 इंच का full H D plus L C D display देखने के लिए मिलता है 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ, साथ में 450 निट्स के आसपास ब्राइटनेस और पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलता है। और ये एक पंचोल डिस्प्ले है। तो अगर बात करते हैं कौन सा डिस्प्ले बेटर है, तो अगर आपको बड़ा डिस्प्ले चाहिए साथ ही में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट चाहिए तो यहाँ पर आप पोको सी सिक्सटी फाइव को देख सकते हो। लेकिन अगर आपको फुल एच डी डिस्प्ले चाहिए साथ में पंचोल डिस्प्ले चाहिए तो यहाँ पर आपके लिए Moto G14 बेटर होने वाला है। तो ओवरऑल मैं डिस्प्ले के मामले में Moto G14 को बेटर कहना चाहूँगा। बैटरी की बात करते हैं, दोनों फोन के अंदर पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने के लिए मिलता है। पोको के अंदर 10 वाट का चार्जर देखने के लिए मिलता है बॉक्स के अंदर, लेकिन फोन 18 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। Moto G14 के अंदर आपको 20 वाट का चार्जर देखने के लिए मिलता है बॉक्स के अंदर। तो ओवरऑल बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में कहीं ना कहीं थोड़ा सा बेटर देखने के लिए मिलता है Moto G14। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो बार पोको सी सिक्सटी फाइव के अंदर मीडियाटेक हेलियो जी एटी फाइव दिया गया है, L P D D R four X RAM के साथ E M M C five point one का स्टोरेज। एंटुतु स्कोर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको लगभग दो लाख सत्तर हज़ार के आसपास एंटुतु स्कोर देखने के लिए मिलता है। Moto G14 की बात करते हैं तो यहाँ पर यूनिसॉक टी सिक्स वन सिक्स देखने के लिए मिलता है, L P D D R four X RAM के साथ U F S two point two का स्टोरेज, साथ ही में इस फोन के अंदर तो स्कोर देखने के लिए मिलते हैं 3 लाख के आसपास। तो अगर बात करते हैं कौन सा प्रोसेसर बेस्ट है तो यहाँ पर दोनों ही जो प्रोसेसर है काफ़ी अच्छा आपको देखने के लिए मिलते हैं बजट के हिसाब से। और अगर आप गेम्स वगैरह खेलते हैं तो यहाँ पर आप दोनों ही फोन के अंदर लो टू मीडियम सेटिंग पर गेम्स खेल पाएंगे। लेकिन अगर आपको बेटर परफॉर्मेंस चाहिए तो यहाँ पर आपके लिए Moto G14 बेटर होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर U F S two point two का स्टोरेज टाइप यूज किया गया है, जिसकी मदद से ऐप ओपनिंग क्लोजिंग ज़्यादा फास्ट होने वाला है, ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस आपको देखने के लिए मिलेगा Moto G14 के अंदर। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ा सा आपको बेटर मिल जाता है Moto G14। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए।
यूआई की बात करते हैं, दोनों फ़ोन के अंदर एंड्रॉइड 13 देखने के लिए मिलते हैं। पोको के अंदर एम आई है, जिसके अंदर आपको काफ़ी सारे ब्लोटवेयर देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन आप चाहो तो अनइंस्टॉल भी कर पाएंगे। अपडेट्स की बात करते हैं तो पर पोको के अंदर दो साल का एंड्रॉइड अपडेट और तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट देखने के लिए मिलेगा। Moto G14 की बात करते हैं तो पर आपको माई यू एक्स देखने के लिए मिलते हैं, जो कि एक क्लीन यूआई है, जिसके अंदर आपको कोई फालतू का ऐप्स और ब्लोटवेयर देखने के लिए नहीं मिलता, एक दो देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन आप अनइंस्टॉल भी कर पाएंगे। साथ ही में अपडेट्स की बात करते हैं तो पर एक साल का एंड्रॉइड अपडेट और तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट देखने के लिए मिलेगा। और कुछ बाकी फीचर्स की बात करते हैं तो दोनों फोन के अंदर थ्री कार्ड स्लॉट देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही में दोनों फोन के अंदर सिंगल माइक दिया गया है। पोको के अंदर एम आई वाई डायलर है, मतलब यहाँ पर आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। Moto G14 के अंदर गूगल डायलर है, तो अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग करते हो तो सामने वाले को पता चल जाएगा। तो अगर आपको चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग करना है तो यहाँ पर आपके लिए Poco C65 बेटर होने वाला है। कैमरे की बात करते हैं तो यहाँ पर Poco c65 के अंदर 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, साथ ही में एक ए आई लेंस और एक डेप्थ सेंसर 2 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। Moto G14 के अंदर 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, साथ ही में 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। वीडियोग्राफी की बात करते हैं तो पर आप दोनों फोन के रियर और फ्रंट से फुल एचडी तक रिकॉर्डिंग कर पाएंगे थर्टी एफपीएस पर। और उसके बाद प्राइसिंग की बात करते हैं तो पर Poco c65 का तीन वेरिएंट है। Four G B RAM one twenty eight G B storage के साथ इसका प्राइस है आठ हज़ार पाँच सौ रुपये। Six G B RAM one twenty eight G B storage के साथ इसका प्राइस है नौ हज़ार पाँच सौ रुपये। Eight G B RAM two fifty six G B storage के साथ इसका प्राइस है ग्यारह हज़ार रुपये। Moto G14 की बात करते हैं तो इसका एक ही वेरिएंट है, four G B RAM one twenty eight G B storage के साथ इसका प्राइस था दस हज़ार रुपये, लेकिन अभी ये आठ हज़ार पाँच सौ रुपये में देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये जो फ़ोन के प्राइस होते हैं कभी कभी ऊपर नीचे होता रहते हैं, तो आप करंट प्राइस को चेक कर लीजिएगा। तो अगर बात करते हैं पर आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन बेटर होने वाला है, तो अगर आपको बजट के अंदर प्रीमियम टच चाहिए, आपको लेदर बैक फिनिश चाहिए, साथ ही में आपको बेटर ऑडियो क्वालिटी चाहिए, बेटर डिस्प्ले चाहिए, साथ ही में फास्ट चार्जिंग चाहिए, बेटर परफॉर्मेंस चाहिए, साथ ही में क्लीन एंड्रॉइड चाहिए, तो यहाँ पर आपके लिए Moto G14 बेटर होने वाला है। और प्राइस के हिसाब से इसका स्पेसिफिकेशन आपको काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन अगर आप Poco c65 को लेने के बारे में सोच रहे हो, इसके अंदर आपको बड़ा डिस्प्ले देखने के लिए मिलते हैं, साथ ही में यहाँ पर आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। तो अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग की वजह से Poco c65 को खरीदने के बारे में सोच रहे हो तो रुक जाइए, क्योंकि मार्केट के अंदर और एक फोन आ चुका है जो कि है लावा युवा थ्री प्रो, जिसके अंदर आपको पोको से बेटर स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही में इसके अंदर भी आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे, लेकिन सामने वाले को पता नहीं चलेगा। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद होगा, तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो पर। Thanks for watching.